हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का yuvashakti GK quiz में। तो फ्रेंड, बिहार फॉरेस्ट गार्ड के लिए एक न्यू प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है, जो टारगेट है 16 दिसंबर का। अभी तक में हम सभी 5 प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट कर चुके हैं और आज जो कवर करेंगे वह 6 प्रैक्टिस सेट को कवर करेंगे। तो चलिए लगाते हैं आज की सेट को, देखते हैं आज के सेट में कौन कितने प्रश्न को बनाते हैं और कौन कौन अपना स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में बताते हैं। तो सेट को शुरू करने से पहले आपसे को बताते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर क्लास का नोटिफिकेशन प्राप्त होता ही नहीं है। तो हम आपको बताना चाहते हैं, जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं रेड कलर का बटन को दबा के, तो आप सभी इसी प्रकार से छोड़ देते हैं, घंटे को प्रेस नहीं करते हैं, इसीलिए क्लास का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलता है। तो आप सभी देखिए इसी प्रकार से है या आप सभी इस प्रकार से करके रखे हुए हैं। अगर आपका इस प्रकार से है तो आप सभी इस पर क्लिक कीजिए, उसके बाद जो है कि इस प्रकार से आपका ओपन होंगे और ऊपर वाला को क्लिक कर लीजिएगा, आप सभी ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, उसके बाद आपको क्लास का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाएंगे। तो इसे आप सभी एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा। अगर इस प्रकार का है तो आप सभी इस प्रकार से कर लीजिएगा। अगर जो पहले से किए हुए हैं उसके लिए धन्यवाद। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए देखिए आज के सेट का फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, और फर्स्ट क्वेश्चन ये बन रहा है अपना कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट के लिए आप सभी राइट आंसर कीजिएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे 28 फरवरी को हर एक वर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। यानी हम सभी ऑप्शन नंबर डी को यहां टिक कर सकते थे 28 फरवरी। अगला क्वेश्चन देखिए, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? चलिए क्वेश्चन नंबर 2 के लिए आप सभी राइट आंसर कीजिएगा, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो हम सभी ये कह सकते हैं इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। यानी हम सभी ऑप्शन नंबर बी को बिल्कुल टिक कर सकते थे यहां भगत सिंह। अगला क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश में स्थित रोहतास सुरंग का नाम निम्नलिखित में से किन के नाम पर रखा गया है? ए राइट आंसर है अरुण जेटली वाजपेयी के नाम पर रखा गया है रोहतास सुरंग का नाम। ऑप्शन नंबर ए को यहां हमसे भी टिक कर सकते थे। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ड डॉक्यूमेंट वीडियो या MP3 किस प्रकार का है? वर्ड डॉक्यूमेंट वीडियो या MP3 किस प्रकार का है? ये एक फाइल है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे, फाइल। अगला क्वेश्चन देखिए, 3 बीघा कॉरिडोर किन देशों को जोड़ता है? तो यह जोड़ता है भारत और बांग्लादेशों को। डी राइट आंसर रहेंगे, भारत और बांग्लादेशों को जोड़ता है। अगला क्वेश्चन देखिए, तृतीय पानीपत का युद्ध हुआ। चलिए आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर 6 के लिए, तृतीय पानीपत का युद्ध हुआ था।
अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में हुआ था। मराठों का इस युद्ध में बुरी तरह से पराजय हुआ था, अहमद शाह अब्दाली का जीत हुआ था। अकबर और हेमू के बीच में दूसरा युद्ध हुआ पानीपत का। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में प्रथम युद्ध हुआ था पानीपत का। अगला क्वेश्चन देखिए, गोदई महाराज कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तबला बजाते थे ये। अगला क्वेश्चन देखिए, उन्नीस सौ सतासी में श्रीलंका में भारतीय शांति सेना द्वारा कौन सा राहत अभियान चलाया गया था? ए राइट आंसर है ऑपरेशन ईगल चलाया गया था। ऑप्शन नंबर ए को यहां टिक कर सकते थे, ऑपरेशन ईगल। अगला क्वेश्चन देखिए, गांधी जी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहां प्रारंभ किया? आप सभी को बताऊंगे गांधी जी ने पहला सत्याग्रह जो किया था वह उन्नीस सौ सत्रह में किया था, कहां पे? चंपारण में किया था। सी को यहां टिक कर सकते थे हम सभी, क्योंकि बिहार चंपारण में पड़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, उस्ताद मंसूर खां किसके शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार थे? तो ये संबंधित है जहांगीर के शासनकाल से। बी यहां राइट आंसर है जहांगीर। अगला क्वेश्चन देखिए, अर्ली इंडियंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं टोनी जोसेफ लेखक हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहां राइट आंसर है टोनी जोसेफ। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी समिति अपराधी राजनीतिक नौकरशाही संबंध पर स्थापित की गई थी? तो हम सभी कह सकते हैं यह समिति का नाम है बोहरा समिति। Option number A right answer है, क्वेश्चन क्लियर है, बोहरा समिति। अगला क्वेश्चन देखिए, वीर कुबेर सिंह विश्वविद्यालय कहां स्थापित, सॉरी कब स्थापित हुई थी? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे में की गई थी वीर कुबेर सिंह विश्वविद्यालय की। देखिए अगला क्वेश्चन, विश्व का पहला परमाणु बिजली घर किस देश में स्थापित किया जाएगा? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी क्वेश्चन नंबर 14 के लिए। तो ये कहां स्थापित किया जाएगा? रूस में। बी राइट आंसर है, क्वेश्चन क्लियर है, कहां स्थापित किया जाएगा? रूस में, याद रखिएगा आप सभी। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बन रहा है अपना, उन्नीस सौ उन्नीस में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन किस स्थान पर हुआ था? तो ये कहां हुआ था? दिल्ली में हुआ था। क्वेश्चन क्लियर है, अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन उन्नीस सौ उन्नीस में दिल्ली में हुआ था। देखिए अगला क्वेश्चन, अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा कब की गई थी? तो यह कब की गई थी? 24 अगस्त 1946 को की गई थी अंतरिम सरकार गठन की घोषणा। देखिए अगला question, defence services staff college कहां है?
ये कॉलेज कहां पर अवस्थित है? वेलिंगटन में अवस्थित है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी से चंद्रमा का कितना प्रतिशत भाग दिखाई पड़ता है? तो मात्र में सत्तावन प्रतिशत भाग दिखाई पड़ता है पृथ्वी से चंद्रमा का। तो याद रखिएगा आप सभी कितना प्रतिशत दिखाई देता है, सत्तावन प्रतिशत। अगला क्वेश्चन देखिए, सेमांग जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है मलेशिया में, यानी option number C right answer रहेंगे। सेमांग जनजाति कहाँ पाई जाती है? मलेशिया में पाई जाती है। देखिए अगला क्वेश्चन, सेंड्रोकोडस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की? तो हम सभी कह सकते हैं कि इसकी पहचान विलियम जॉन्स ने की थी। सेंड्रोकोडस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान विलियम जॉन्स ने की थी। देखिए अगला क्वेश्चन, दुनिया में एलपीजी उपभोक्ता के मामले में भारत का स्थान क्या है? तो इसका स्थान दूसरा आता है। भारत की प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट कब प्रक्षेपित किया गया? तो इसे प्रक्षेपित किया गया था 1975 में, 1975 में किया गया था, याद रखिएगा आप सभी। देखिए अगला क्वेश्चन, जन औषधि सप्ताह 2020 कब मनाया गया? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी क्वेश्चन नंबर 23 के लिए। यह कब किया गया है? 1 से लेकर 7 मार्च 2020 को किया गया है। इससे पहले यह क्वेश्चन आपको बताया गया था। देखिए अगला क्वेश्चन, किसके समय में कोलकाता में प्रथम न्यायालय की स्थापना की गई? वॉरेन हेस्टिंग के समय में प्रथम न्यायालय की स्थापना की गई थी कोलकाता में। अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य में सबसे पहले पंचायती राज प्रारंभ किया गया? कई बार यह क्वेश्चन आपसे को बता चुके हैं। चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी। पहले किस राज्य में पंचायती राज प्रारंभ किया गया था? राजस्थान में किया गया था, राजस्थान के नागौर जिला में किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, सोनपुर मेला को कहते हैं, इसे हरिहर मेला के नाम से भी जाने जाते हैं। अर्थ आवर 2020 कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है 28 मार्च को। अगला क्वेश्चन देखिए, किस गवर्नर के कार्यकाल के दौरान कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण हुआ था? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी। ये गवर्नर का नाम क्या था? जी बिल्कुल हार्डिंग के समय में, लॉर्ड हार्डिंग के समय में किया गया था। डी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, संसदीय सरकार की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं हैं?
सामूहिक उत्तरदायित्व इनकी विशेषताएं हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है? चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी। ये राइट आंसर है स्वर्ण यौगिक है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन आदि पदार्थों की प्रतिरोधकता ताप बढ़ने पर क्या होती है? तो हम सभी कह सकते हैं ये बढ़ती है। Option number A right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, याददाश्त का संबंध मस्तिष्क के निम्न में से किस भाग से है? तो इसका संबंध है सेरेब्रम से। डी राइट आंसर रहेंगे। क्लियर है, याददाश्त का संबंध मस्तिष्क के सेरेब्रम भाग से है। अगला क्वेश्चन देखिए, जैव सेल क्या है? ये क्या है? ये एक कोयला है जैव सेल। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो आपसे को बताऊंगे कि मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में क्या पाए जाते हैं? O2, ऑक्सीजन पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? चलिए क्वेश्चन नंबर 36 के लिए आपसे भी आंसर कीजिएगा। किसका प्रयोग करते हैं? वोल्टीमीटर का प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा आप सभी। बी राइट आंसर रहेंगे। देखिए अगला question, K two C R two O seven chromium की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है? तो इसकी संख्या 6 होती है। देखिए अगला क्वेश्चन, वायुमंडल में प्रकाश की विसरण का कारण है। तो हम सभी कह सकते हैं कि वायुमंडल में प्रकाश की विसरण का कारण धूलकण है। बी को टिक कर सकते थे हम सभी। देखिए अगला क्वेश्चन, न्यूटन के किस गति नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होती है? द्वितीय गति के नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस तत्व का सर्वाधिक समस्थानिक होता है? चलिए आंसर कीजिएगा, इनमें से किस तत्व का सर्वाधिक समस्थानिक होता है? पोलोनियम का। पोलोनियम का सबसे अधिक समस्थानिक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो हम सभी जानते हैं कि हाइड्रोजन को जब जलाएंगे तो वे पानी बनेगा। ए राइट आंसर रहेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन प्रतिपादक कौन थे? सॉरी, प्रतिपादक कौन थे? John Dalton. B right answer रहेंगे। परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादक जॉन डाल्टन थे। देखिए अगला क्वेश्चन, आकर्षण के गुरुत्वाकर्षण बल के अभाव में रॉकेट पर प्रणोद डॉट डॉट होता है।
क्वेश्चन को समझिएगा, क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं आखिर। स्थिर रहता है, डी राइट आंसर है, स्थिर रहता है। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, आकर्षण के गुरुत्वाकर्षण बल के अभाव में रॉकेट पर प्रणोद स्थिर होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध जैविक हॉट स्पॉट है? पश्चिम घाट जैविक हॉट स्पॉट है। अगला क्वेश्चन देखिए, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की? सी राइट आंसर है अस्ट्रेड ने की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, जैव विविधता दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 22 मई को। हर एक वर्ष 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन क्लियर है, याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, बादल और वायुमंडल का तैरने का कारण होता है, सान्यता के कारण तैरता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नींबू की रस का पीएच मान होता है। चलिए आंसर कीजिएगा आप सभी, नींबू रस का पीएच मान कितना होता है? 2.2 होता है। याद रखिएगा 2.2 होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्षार को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है? तो इनमें मुक्त होता है ओ एच माइनस आयन। अगला क्वेश्चन देखिए, एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच कार्यकारी आकर्षण बल को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है ससंजक बल कहा जाता है। डी राइट आंसर है ससंजक बल। देखिए अगला क्वेश्चन, ध्वनि का प्रभाव मानव के मस्तिष्क में संवेदन कितने समय तक रहता है? एक बटा दस सेकेंड तक रहता है। बी राइट आंसर है। मस्तिष्क में संवेदन कितने समय तक रहता है? एक बटा दस सेकेंड तक। अगला क्वेश्चन देखिए, रक्त का कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है? 55 से लेकर 60% भाग प्लाज्मा होता है रक्त में। अगला क्वेश्चन देखिए, डिप्थीरिया रोग से कौन सा अंग ग्रस्त होता है? गला होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 284 है तो तत्व का नाम है सिलिकॉन कहते हैं इसे। बी राइट आंसर है। क्या कहते हैं? सिलिकॉन कहते हैं। शायद रिपीटेड क्वेश्चन है, ये भी मेरे ख्याल से रिपीट क्वेश्चन है। मोटर कार में पचदृश्य के लिए कौन सा दर्पण का उपयुक्त होता है?
तो ये उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। डी राइट आंसर है। क्वेश्चन क्लियर है सभी? तो चलिए आज के लिए इतना ही। आज के सेट में 55 क्वेश्चन कवर किए हम सभी। आज के सेट कैसा लगा आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज का सेट अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा आप सभी। तो मेरे साथ आप सभी बने रहिए और अपनी तैयारी को प्रॉपर तरीके से बनाए रखिए आप सभी। तो चलिए जो भी फ्रेंड अभी तक टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन नहीं किए हैं वे सभी टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए तो उस लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, अन्यथा डायरेक्ट आप yuvashakti बिहार सर्च करके जुड़ सकते हैं। पहले आपको टेलीग्राम प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा, उसके बाद आप yuvashakti बिहार सर्च कीजिएगा, उसके बाद ज्वाइन कर लेना आपको। और जो भी साथी अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं वे सभी चैनल से जुड़ जाइए और घंटी को प्रेस कर लीजिएगा आप सभी। तो चलिए मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।